झारखंड Congress के दिग्गज नेता पूर्व सांसद Furkan Ansari ने एक बड़ा बयान दिया है। अपने बयान से अंसारी से भाजपा और सामंती सोच रखने वालों पर निशाना साधा है। Furkan Ansari ने कहा कि उनके दादा परदादा यादव थे। Congress नेता Furkan Ansari ने कहा कि पहले वह यादव थे और मंडल थे। उनके दादा परदादा सभी हिंदू थे। यहाँ के सामंती सोच वालों के अत्याचार से तंग आकर वह मुसलमान बने हैं। किसी औरंगजेब और बाबर के दबाव में मुस्लिम नहीं बने, बल्कि यहाँ के लोगों के प्यार से हिंदू से मुस्लिम बने हैं। उन्होंने कहा कि सामंती सोच वाले लोग शुरू से अत्याचार करते रहे हैं। कोई नीचा जाति का लोग मंदिर में पहुंच जाता है तो इसे गंगा जल से शुद्ध करने लग जाते हैं। देश में ऐसे बड़े लोग हैं जो पैसे वाले हैं, सामंती सोच वाले हैं, वह गरीब को नहीं समझते हैं, बेटी बहू पर अत्याचार करते हैं। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार में पूर्व राष्ट्रपति के मंदिर पर जाने से रोक दिया गया था।
कन्वर्ट जो मुस्लिम हुए हैं, हम लोग जो कन्वर्ट हैं, हम लोग पहले यादव थे, कन्वर्ट हो गए। हम दादा परदादा हमारे जो पूर्वज थे वो लोग पहले यादव थे, कुछ लोग मंडल थे। देखिए मंडरिया लोग हैं, सब मंडल था लोग, सब मंडल महतो यादव से हम लोग कन्वर्टेड हैं।
इस इलाके में तो वही।
क्यों? सामंती लोगों के अत्याचार से, उनके जुल्म से। कोई औरंगजेब ने हम लोगों को नहीं बदला है यहाँ पर, कोई तलवार के बल पर ये सब नहीं हुआ है। अखलाक और मोहब्बत से जो है लोगों ने हम लोगों का दिल जीता और हम लोग सब मियाँ हो गए। ये पूरी पूरी कहानी है, इसमें जाइएगा तो बहुत लंबी कहानी बनेगी, इसके लिए थोड़ी सी वक्त में ये बात नहीं बोला जा सकता है। लेकिन इस देश में जो है सामंती इसके लिए दोषी है। जो बड़े पैसे वाले लोग हैं, सामंती हैं, जो दूसरे की बहू बेटी को अपना बहू बेटी नहीं समझता है, गरीब को गरीब नहीं समझता, आदमी को आदमी नहीं समझता है, उन लोगों का विचारधारा है। वही लोगों के, वही लोग पानी नहीं पीने देता, वही लोग मंदिर में घुसने नहीं देगा किसी को। अब देखा मोदी जी, मोदी जी के समय में जो दलित थे हमारे राष्ट्रपति, उनको मंदिर में नहीं घुसने दिया, और अगर घुस गए तो पांच टैंकर गंगा का जल मंगा करके पूरे मंदिर को धुलवाया गया। ये किसका विचारधारा है? किसी बैकवर्ड का विचारधारा नहीं है, ये सामंती लोगों का विचारधारा है और बीजेपी का विचारधारा है सब।